प्रधानमंत्री Narendra Modi तीसरी बार सत्ता में तो आ गए, लेकिन रास्ता कांटों भरा है, क्योंकि बैसाखी की सरकार चला रहे हैं। एक बैसाखी है Chandrababu Naidu, आंध्रप्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, 16 सांसद एनडीए की सरकार में उनके शामिल हैं। दूसरे हैं Nitish Kumar, Bihar के मुख्यमंत्री हैं और 12 सांसद एनडीए की सरकार में उनके शामिल हैं। इस बार की सरकार मोदी 3.0 नहीं है बल्कि एनडीए 3.0 है। और यही अब लगातार ऐसा कहा जा रहा है कि जो Nitish Kumar हैं और Chandrababu Naidu हैं वो किसी भी वक्त किसी भी समय भी एनडीए का साथ छोड़कर जा चुके जा सकते हैं। लालू प्रसाद यादव तो अगस्त तक का वक्त भी दे चुके हैं, लेकिन अगर दोनों मुख्यमंत्रियों की मांगे पूरी होती रहे वक्त वक्त पर तो फिर क्या कहीं कोई भाग सकता है, कहीं कोई जा सकता है या फिर साथ छोड़ सकते हैं। अगर आपको याद हो तो 5 दिन Chandrababu Naidu दिल्ली में रहे, क्योंकि 22 तारीख से बजट सत्र शुरू होना है और बाईस, तेईस तारीख, बाईस या फिर 23 तारीख में 2024 का बजट मोदी सरकार पेश करने वाली है। बजट में आंध्रप्रदेश को क्या-क्या मिलना चाहिए, क्या-क्या मिल रहा था, उसी के लिए Chandrababu Naidu दिल्ली में रुके, 5 दिन रुके। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की, राजनाथ सिंह से मुलाकात की, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की, जेपी नड्डा से मुलाकात की, हरदीप पुरी से मुलाकात की, सभी नेताओं से मुलाकात की। और इन मुलाकातों का नतीजा यह रहा कि 60,000 करोड़ रुपए का पैकेज Chandrababu Naidu को दिया जा सकता है। 60,000 करोड़ रुपए जो तस्वीर आपके सामने है, इस तस्वीर के लिए Chandrababu Naidu को आंध्रप्रदेश का विकास करना है, अमरावती को एक बार फिर से नए तरीके से डेवलप करना है राजधानी के तौर पर, इसीलिए उन्हें आर्थिक विशेष पैकेज से नवाजा गया है। मोदी सरकार की तरफ से इनाम ये दिया गया है। ऐसा कहा जा रहा है कि 60,000 करोड़ रुपए के निवेश से तेल रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल्स हब स्थापित करने की जो प्रमुख मांग थी Chandrababu Naidu की, वो स्वीकार कर ली गई है। नायडू ने रिफाइनरी स्थापित करने के लिए व्यवहार्यता पर चर्चा करने के लिए भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड मतलब बीपीसीएल के शीर्ष अधिकारियों से मुलाकात भी की। अब लोगों की नजरें Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर जा टिकी है। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों अहम साथी हैं। द इकोनॉमिक्स टाइम्स ने अपनी एक रिपोर्ट में छापा है कि रिफाइनरी के लिए 3 स्थानों पर चर्चा की गई, इनमें श्रीकाकुलम, मछलीपट्टनम और रामायपट्टनम शामिल है।
रिफाइनरी की औपचारिक घोषणा 23 जुलाई को पेश किए जाने वाले बजट में हो सकती है। स्थानों का आकलन किया जाएगा और फिर उन्हें अंतिम रूप दिया जा सकता है। Chandrababu Naidu के लिए यह एक बड़ी जीत है, क्योंकि उन्होंने पीएम मोदी और पेट्रोलियम मंत्री हरदीप पुरी के साथ अपनी बैठकों के दौरान रिफाइनरी स्थापित करने पर जोर दिया। इन बैठकों के बाद Chandrababu Naidu ने जो ट्वीट किया है वो भी मैं आपको दिखाता हूं कि क्या कुछ यहां से जाने, दिल्ली से जाने के बाद, दिल्ली से आंध्रप्रदेश पहुंचने के बाद Chandrababu Naidu लिखते हैं, हम आंध्रप्रदेश के पुनर्निर्माण के मिशन पर हैं। पिछली सरकार ने इसे जिस स्थिति में छोड़ा था उसे देखते हुए ये एक बहुत बड़ी चुनौती होगी। मुझे इस मिशन में सभी का सहयोग चाहिए, खासतौर पर मीडिया का, जो हमारे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। मीडिया नागरिकों को सूचित रखने और सरकार को जवाबदेह बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कल मेरी कई लोगों के साथ सार्थक बैठकें हुई, बीपीसीएल लिमिटेड और विनफास्ट, जिसके परिणाम स्वरूप बड़े पैमाने पर निवेश और रोजगार सृजन हो सकता है। तो मतलब पंद्रह हजार करोड़ रुपए Chandrababu Naidu को चाहिए अमरावती को एस्टेब्लिश करने में, स्थापित करने में, और साठ हजार करोड़ रुपए चाहिए, साठ हजार करोड़ का पेट्रोकेमिकल से का जो है रिफाइनरी लगाने के लिए भी Chandrababu Naidu को चाहिए। और ये सब मांगे पूरी हो सकती हो हो सकती हैं या फिर कहें कि हो चुकी हैं और सिर्फ इनकी घोषणा मात्र बाकी है। तो अब ऐसे में सवाल उठने लगा है कि अब Nitish Kumar का क्या होगा? क्या Nitish Kumar को भी Bihar का विशेष राज्य का दर्जा दिया जाएगा या फिर आर्थिक पैकेज जो Bihar के मुख्यमंत्री मांग कर रहे हैं कि Bihar को विशेष आर्थिक पैकेज जिस तरीके से दिया गया है Chandrababu Naidu को आंध्रप्रदेश के लिए, वैसा ही कुछ दिया जा सकता है। तो प्रमुख मांगे जो Bihar की हैं उनमें मुख्य तौर पर नौ हवाई अड्डे, चार नई मेट्रो लाइंस और सात मेडिकल कॉलेज के साथ 200 अरब रुपए का थर्मल पावर प्लांट लगाने के लिए पैसा मांगा गया है। 20,000 किलोमीटर से ज्यादा लंबाई की सड़कों की मरम्मत के लिए अलग से पैकेज की मांग रखी गई है। साथ ही Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने का मुद्दा भी उठाया गया। ऐसे में Bihar को लेकर बजट में कुछ बड़ी घोषणाएं हो सकती हैं। अब 23 तारीख को जब बजट पेश होगा उस वक्त देखा जाएगा कि Chandrababu Naidu की सभी मांगे मांगी जाती हैं, जितना पैसा कहा गया वो दिया जाता है, और साथ ही Bihar जो मांग रहा है हवाई अड्डे और चार नई मेट्रो लाइन, सात मेडिकल कॉलेज और 200 अरब रुपए का थर्मल पावर प्लांट, ये सब कुछ दिया जाता है Bihar को या फिर नहीं। और साथ में एक खास बात और भी है कि जो विशेष राज्य का दर्जा है उसे Chandrababu Naidu से इनकार कर चुके हैं कि उन्हें विशेष राज्य का दर्जा नहीं चाहिए। तो ऐसे में Nitish Kumar के सपने पर पानी फिर सकता है, जो Nitish Kumar का सपना है कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए। तो देखना होगा कि साठ हजार करोड़ रुपए Chandrababu Naidu तो लेकर चले गए, लेकिन अब Nitish Kumar के हाथ क्या लगेगा, क्योंकि जिस वक्त समर्थन Nitish Kumar ने प्रधानमंत्री मोदी को दिया था उस वक्त बड़े हंसते हुए और चुटीले अंदाज में Nitish Kumar ने कहा था कि हमारे जो कुछ काम है वो तो हो ही जाएंगे ना, और अपना जो समर्पण है Nitish Kumar ने वो भी प्रधानमंत्री मोदी की तरफ दिखा दिया था। जिस वक्त उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi के पैर छूने की कोशिश की थी तो समर्पण भाव दिखा दिया था। समर्पण भाव Chandrababu Naidu भी दिखा चुके हैं कि उन्हें सिर्फ अपने राज्य के विकास से मतलब है, बाकी केंद्र में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है उस पर Chandrababu Naidu का बहुत ज्यादा ध्यान नहीं है। तो अब देखना होगा कि दोनों के बीच कुछ फटवार होती है या फिर Nitish Kumar की भी जितनी मांगे हैं सारी मोदी सरकार की तरफ से मान ली जाती हैं। अब इंतजार करना होगा 23 जुलाई का, जिस दिन बजट पेश किया जाएगा। निर्मला सीतारमण जो वित्त मंत्री इस बार फिर से बनाई गई हैं, उनसे भी Chandrababu Naidu ने मुलाकात की, गुलदस्ता भेंट किया और साथ ही बजट पर चर्चा की कि क्या कुछ उनके लिए। जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये तमाम मंत्रियों के साथ, तमाम अधिकारियों के साथ Chandrababu Naidu ने मुलाकात की। निर्मला सीतारमण हो, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हो, प्रधानमंत्री Narendra Modi हो, हरदीप पुरी हो, जेपी नड्डा हो, सबके साथ Chandrababu Naidu मुलाकात करके गए हैं। Chandrababu Naidu को भी जो है आ, मेट्रो के लिए, अमरावती में मेट्रो के लिए विशेष पैकेज चाहिए, जिसके लिए Chandrababu Naidu से मुलाकात की। Chandrababu Naidu ने तमाम लोगों के साथ मुलाकात की। अब देखना बेहद ही दिलचस्प होगा कि क्या ये जो मांगे मानी जाएंगी Chandrababu Naidu की और Nitish Kumar की, इनके बाद कुछ भारतीय राजनीति में फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि जो विपक्ष है वो लगातार आरोप लगा रहा है कि ये बैसाखी की सरकार है और ज्यादा दिन टिकने वाली नहीं है। अब बैसाखी को मजबूत करने के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi लगातार कदम उठा रहे हैं। Chandrababu Naidu की सारे मांगे मान ली गई हैं, सिर्फ अब औपचारिक घोषणा होनी बाकी है। और वहीं Nitish Kumar की भी जितनी मांगे हैं वो भी हो सकता है कि वो मान ली जाएं और सिर्फ तेईस जुलाई को इसकी औपचारिक घोषणा करना बाकी रह गया हो। बाकी दिल्ली में सारी सेटिंग Nitish Kumar के द्वारा कर ली गई होगी, क्योंकि Nitish Kumar भी अपनी राजनीति के मंझे हुए खिलाड़ी हैं। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि साठ हजार करोड़ अलग से जो दिए गए हैं Chandrababu Naidu को, उससे अलग पंद्रह हजार करोड़ अमरावती के लिए, बारह हजार करोड़ नहरी नहरों का विकास करने के लिए, उसके उसके बाद Nitish Kumar को केंद्र सरकार क्या कुछ देती है। तो इस पूरी खबर पर क्या कुछ आपकी राय, कमेंट कर जरूर बताएं। नमस्कार।